Hey guys, welcome back to my YouTube channel Mind Heist Nursing. आजकल हम देख रहे थे मॉर्फोलॉजी और बैक्टीरिया हम पढ़ाई कर रहे थे, तो जिसमें हमने मॉर्फोलॉजी देख ली थी बैक्टीरिया की, यानी कि वो किस शेप में होते हैं, कैसे वो रहते हैं और उसके जैसे वो रहते हैं और जैसा उनका शेप होता है उसी के नाम से उनको स्ट्रक्चर दिया जाता है। तो उसमें हमने उनके क्लासिफिकेशन और सब क्लासिफिकेशन सारा देख लिया था। उसके बाद हमने इसको एक्सटर्नल, जो एक्सटर्नल फीचर्स थे बैक्टीरिया के वो देखे थे। आज हम इंटरनल फीचर्स देखेंगे, इंटरनल जो स्ट्रक्चर होता है बैक्टीरिया का वो देखेंगे। तो स्टूडेंट्स, इसमें आपको फुल नोट्स मिल रहे हैं, आप इसमें नोट्स बनाइएगा अपनी नोटबुक में और उसको वीडियो के थ्रू जो है उसको समझिए और फिर उसको एज इट इज़ जाके अपने नोट्स में दे दीजिए। एग्जाम्स में आप उसको लिख लीजिए, आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, आपको कोई प्रॉब्लम हो नहीं है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। और इसमें कंप्लीट नोट्स दिए जा रहे हैं जो कि आपको काफ़ी मार्क इसमें आ जाएंगे। और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि इसमें से कुछ ना कुछ किसी ना किसी वे में क्वेश्चन आते ही हैं, चाहे वो मॉर्फोलॉजी स्ट्रक्चर हो, चाहे इंटरनल स्ट्रक्चर हो, या कोई एक पार्ट उठा के दे देंगे कि सेल वॉल के बारे में लिखो या प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में लिखो, मतलब कुछ भी दे सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। और जो नए व्यूअर्स हैं वो इसे ज़रूर से लाइक, वो सॉरी लाइक तो करेंगे ही करेंगे, सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। सब्सक्राइब के बगल में जो घंटी का निशान है उसे भी आप ज़रूर से प्रेस कर लें, ताकि जब भी कोई इसमें वीडियो अपलोड करें तो वो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसका फुल फ़ायदा उठा पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो सेल वॉल होती है बैक्टीरिया की, क्या होती है, पहले हम सेल वॉल के बारे में देखेंगे, जो कि मैं प्रीवियस वीडियो में बता चुकी हूँ कि जो बैक्टीरियल सेल वॉल होती है वो पेप्टी, पेप्टिडोग्लाइकेन से कंसिस्ट रहती है, यानी कि उसकी बनी रहती है। जो बैक्टीरियल सेल के लिए क्या होती है, एक एसेंशियल प्रोटेक्टिव बैरियर का काम करती है, ठीक है, यानी कि वो एक उसके लिए बैरियर का काम करती है, प्रोटेक्ट करती है, जो उसके उसके अंदर सब्सटेंस होते हैं उसको वो प्रोटेक्ट करती है, कोई हार्म नहीं पहुंचने देती है, ठीक है। और ये जो आ, मतलब ये दोनों में पाई जाती है, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव सेल जो होते हैं, बैक्टीरिया जो होते हैं उनमें ये पाई जाती है। ग्राम ये जो ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरियल सेल दोनों में पाई जाती है। पेप्टिडोग्लाइकेन क्या होती है, एक रिजिड हाईली कंजर्व्ड और complex structure of polymeric carbohydrates and amino acid, यानी कि ये जो होती है कार्बोहाइड्रेट अमीनो एसिड की एक हाईली रिजिड मतलब कठोर और हाईली कंजर्व्ड यानी कि एक अत्यधिक सुरक्षा सुरक्षात्मक और कॉम्प्लेक्स होती है, जटिल स्ट्रक्चर होती है, ठीक है। और जैसे कि आप इसमें देख पा रहे होंगे, ये देखिए, ये जो डार्क ब्लू से है, ये है सेल वॉल, ठीक है। और इसके बाहर है कैप्सूल, और ये इसके जो अंदर आप देख रहे हैं ग्रेन्यू, जो ये आप अंदर देख रहे हैं साइटोप्लाज्म है, ये जो देख रहे होंगे आप अंदर मटेरियल इसके, तो ये इसको क्या करके रखा है, देखिए पूरा प्रोटेक्ट करके रखा चारों ओर से कवर करके, ठीक है। ये देख लीजिए आप, यहाँ पे देख लीजिए, ये वाले इस डायग्राम में देखिए आप, ये बाहर इसका क्या है, सेल वॉल कौन सी है, ये येलो वाली सेल वॉल है, और इसी से बिल्कुल चिपका हुआ सा कैप्सूल होता है, जैसे कैप्सूल एक उसको पतला कवर करके रखता है ना वॉल को, वो है ये। जैसे समझो कि इसमें पेंट लगा दिया, जैसे हम लोग कैप्सूल खाते हैं ना, तो कैप्सूल के बाहर एक कवर होता है और उसके अंदर जितने भी उसके ग्रेन्यूल्स होते हैं, जो भी उसके जो मटेरियल होता है वो सेफ रहता है। सेम लाइक here ये जो सेल भी इसी तरीके से, जो भी इसके अंदर साइटोप्लाज्म है, राइबोसोम है, ये सब क्या है, अच्छी से कवर करके रखा है। इसका जो भी साइटोप्लाज्म है उसको इसने कवर करके रखा हुआ है, ठीक है। ये एक वॉल, मतलब वॉल के नाम से आप समझ रहे होंगे दीवार, जिसके अंदर की हम लोग कैसे रहते हैं, जैसे हम अपने घर का देखें तो हम अपने अंदर सेफ रहते हैं, दीवारों से प्रोटेक्ट रहते हैं, सेम यहाँ पर भी वो उसी का काम कर रही है, ठीक है। अच्छा, अब हम देखते हैं इस ये इंटरनल स्ट्रक्चर में क्या क्या देखेंगे हम। एक तो सेल वॉल, ये सेल वॉल तो मैंने जस्ट एक ओवरव्यू किया कि क्या है। अब इसके अंदर देखिए प्लाज plasmic membrane, intercellular membrane system, cytoplasm और cytoplasmic in inclusion and vacuoles and nucleoles, ये हम देखेंगे, ठीक है, न्यूक्लियोट्स देखेंगे। अभी हम देखते हैं साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन के बारे में, वो हम धीरे धीरे देखेंगे, आप घबराइए मत, सारा इसी में नहीं बताऊंगी आपको, मैं दो पार्ट में या तीन पार्ट में ये बताऊंगी ताकि छोटा छोटा वीडियो बने, आप परेशान ना हो। मैं तो पूरा एक बना दूं, लेकिन आप लेंदी वीडियो देखने में आपको परेशानी भी होती है और ज़्यादा लंबा आप देखना नहीं चाहते हैं, और फिर कमेंट भी नहीं करते हैं कि ये ज़्यादा लेंदी हो रहे हैं या हम कैसे बनाएं, कुछ आइडिया। तो बच्चों यही है, इसलिए मैं छोटा-छोटा करके बताऊंगी, बोर ना होएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो साइटोप्लाज्म मेम्ब्रेन है उसके बारे में हम देखेंगे, ठीक है। तो जो साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन है, स्ट्रक्चर ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन, तो साइटोप्लाज्मिक प्लाज्मा, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन जिसे कि हम सेल मेम्ब्रेन और साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन के रूप में जानते हैं, ये सब एक ही है, ठीक है। किसी भी कुछ भी नाम आ जाए तो आप समझ जाइए कि ये क्या प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोल दे या साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन बोल दे या सेल मेम्ब्रेन बोल दे, ये सब एक ही चीज़ है, ठीक है। इसको सब एक दूसरे को एक दूसरे के नाम से देखा जाना जाता है। ये एक बायोलॉजिकल मतलब मेम्ब्रेन है, मीन जैविक झिल्ली है, एक झिल्ली है जो कि जैविक है, बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन है, जो एक सेल के जो होती है इंटीरियर पार्ट, जो भी उसका इंटीरियर पार्ट होता है, इंटीरियर एनवायरनमेंट होता है, जो भी ऑब्जेक्ट होते हैं, जो भी मटेरियल होता है, और यहाँ पे उसको ये क्या करती है, उसको आउटर एनवायरनमेंट से क्या करती है, अलग करती है, यानी कि उसको सेपरेट करती है बाहरी वातावरण से, ताकि जो अंदर का जो भी मटेरियल है वो सेफ रहे, ठीक है। जो साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन है, जब इसका जो फंक्शन होता है plasma membrane is to protect the cell from its surrounding. उसको जो है क्या करना है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन का जो प्राइमरी फंक्शन होता है, यानी कि प्राथमिक जो कार्य कहते हैं, या पहला काम है उसका सेल को उसके आसपास के आसपास से प्रोटेक्ट रखना, ठीक है। ये देख उसके जो अभी आसपास है उससे उसको प्रोटेक्ट रखना होता है, ठीक है। और कंपोज ऑफ द जैसे मैंने बताया था कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, ये देखिए compose of a phospholipid bilet bilayer with embedded protein, ठीक है। जो ये जो होती है एम्बेडेड प्रोटीन के साथ एक फॉस्फोलिपिड की क्या करती है, बाई लेयर बनाती है। बाई लेयर मतलब डबल लेयर हो गई ना, तो ये जो होती है बाई लेयर से बनी होती है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होती है वो सेलेक्टिवली जो परमिएबल मतलब एक परमिएबल का काम करती है, परमिएबल टू आयंस, यानी कि एक छानने का काम जिसे बोलेंगे ना, परमिएबल टू आयंस। ये जो होती है परमिएबल किसके लिए होती है, आयंस के लिए, और ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स और regulating the movement of substance, मतलब जो भी कोई सब्सटेंस होता है उसको आउट आउट करना, अंदर करना या बाहर करना, ये उसका काम होता है। आउट एंड उसको रेगुलेट करना इसका काम होता है, ठीक है। Composed of the phospholipid bi phospholipid की बनी होती है, इसलिए इसको बाई लेयर कहते हैं। आप देख सकते होंगे, ये देख पा रहे होंगे आप, देखिए ये है ना लिपिड, ये देखिए ये ये ऑरेंज ऑरेंज जो दिख रहे हैं आपको, ये ये वाले, ये देखिए ये ये ऑरेंज ऑरेंज दिख रहे हैं ना, ये लिपिड है। ये देखिए राउंड राउंड से बने हुए हैं, ये इसका हेड हो गया, और ये देखिए एक इधर साइड से है ऊपर साइड से, और एक ये नीचे साइड से, ठीक है। बीच में ये टेल हो गई दोनों की एक दूसरे की ओर को, अभी मैं आगे वाली स्लाइड में बताऊंगी। तो इस तरीके से ये देखिए प्रोटीन मटेरियल है, और ये जो है इसके इनसाइड जो सेल है, ये जो सेल है इसके इनसाइड में ये है। तो इस तरीके से ये बाइलेटरल लेयर बना रही है, एक नीचे लेयर बनी है और एक ऊपर लेयर है, ये एक ये एक ये लेयर है और एक ये ऊपर लेयर है, ठीक है। सेम ऐसी ही नीचे भी होगी इसके। तो ये देखिए एक ये हो गई और एक ये ऊपर हो गई, तो ये उसकी लेयर बनी हुई है, दो लेयर बनी के रखी है, इसलिए इसको बाइलेटरल बोलते हैं, बाई लेयर बोलते हैं, सॉरी। कंपोज्ड ऑफ फॉस्फोलिपिड, यानी कि फॉस्फोलिपिड की बाई लेयर है ये। एम्बेडेड इसमें क्या रहते हैं, देखिए प्रोटीन रहते हैं। अब आप मैंने देखा, ये देखिए ये प्रोटीन है ना, वो ये, ये इस तरीके से एम्बेडेड रहते हैं, मतलब इसमें डीपली वो इंसर्ट रहते हैं, यानी कि पेनिट्रेट करके रखते हैं सेल में, ठीक है। और ये क्या होते हैं, ये plasma membrane is selectively permeable to ions organic molecules. और ये जो मेम्ब्रेन होती है ये क्या करती है, ये किसके लिए परमिएबल होती है, जो भी इसके लिए आ, आ, मतलब जो इसके लिए जो इम्पोर्टेंट सब्सटेंस है उसको परमिएबल करने के लिए ये इम्पोर्टेंट है, उससे ये अंदर बाहर क्या कर सकते हैं, आ जा सकते हैं मॉलिक्यूल्स, रेगुलेट करती है मतलब उसके मूवमेंट को, ओके।
ठीक है। Plasma membrane must be very flexible, ठीक है। ये कैसी होती है, फ्लेक्सिबल होती है, बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल होती है। तो ये क्या करती है, to allow the certain cell like RBC, WBC को और कुछ ऐसे जो भी मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको ये अंदर बाहर मतलब उसको करने के लिए अलाउ करती है, फ्लेक्सिबल होती है और उसी के अकॉर्डिंग ये अपने शेप को क्या कर सकती है, चेंज भी कर सकती है। चेंज करने के लिए भी ये अलाउ करती है, to, to change shape as they pass through narrow capillaries. तो जब वो चेंज कर, जैसे ही वो पास होते हैं थ्रू नैरो कैपिलरी, बहुत पतली पतली कैपिलरीज होती है, उसके थ्रू वो क्या होते हैं, अंदर बाहर पास होते हैं, तो ये अपना शेप को उसको पास करने के लिए चेंज करती है, यानी कि ये हेल्प करती है उनको छनने में बोल सकते हैं या पास करने में बोल सकते हैं, ठीक है। अच्छा, फिर हम देखते हैं कि जो कंपोनेंट ऑफ द प्लाज्मा, जब principal component of plasma membrane are lipid, phospholipid, cholesterol and protein and carbohydrate, ठीक है। तो ये क्या होती है, ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के कुछ जो इम्पोर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं वो है लिपिड, फॉस्फोर, लिपिड मतलब फॉस्फोलिपिड होती है, कोलेस्ट्रॉल है, प्रोटीन है और कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है। और जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रोटेक्ट करती है किसको, इंट्रासेलुलर कंपोनेंट्स को एक्स्ट्रा सेलुलर एनवायरनमेंट से क्या करती है, प्रोटेक्ट करके रखती है। तो ये देखिए इंपॉर्टेंट जो इसके मैंने बोला आपको, जो ये कंपोनेंट है इसके आप देख पा रहे हैं, ये देखिए प्रोटीन है, ये जो ब्लू ब्लू से दिख रहा है आपको ये प्रोटीन हो गया ना, तो सब इसमें अम्बेडेड है, मतलब डीपली तक मतलब इंसर्ट है, ठीक है। और ये कुछ कोलेस्ट्रॉल आप देख रहे हैं, ग्रीन ग्रीन कलर के देख रहे होंगे आप, ठीक है। इस तरीके से ये कोलेस्ट्रॉल हो गया, ये देखिए इस तरीके से ये कोलेस्ट्रॉल है, ये ब्लू कलर से प्रोटीन्स हैं, ठीक है। तो ये इसमें क्या रहते हैं, उसी से ये मतलब इसमें रहते हैं और प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्या करते हैं, अंदर बाहर के एनवायरनमेंट से ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है वो क्या करती है, अपने जितने भी अंदर के एनवायरनमेंट है उसको बाहर के एनवायरनमेंट से, मतलब अंदर के जितने भी उसके कंपोनेंट है जो भी ये आप देख पा रहे हैं उसके कंपोनेंट को जो होती है वो बाहर के एनवायरनमेंट से प्रोटेक्ट करके रखती है, यानी कि एक बैरियर का काम करती है और डबल लेयर बनाती है, ठीक है। अब डबल लेयर कैसे बनाती है हम आगे स्लाइड में देखेंगे, ठीक है। तो जो plasma membrane mediated cellular process by the regulating the material that, अब देखिए ये क्या कर रही है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये एक मीडिएटर का काम कर रही है। देखिए मीडिएटर, मीडिएट सेलुलर प्रोसेस, मतलब कि जो भी अंदर का जो मटेरियल है उसको रेगुलेट करने में, मतलब क्या अंदर बाहर करने में, कि कैसे जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है सेल में एंटर करना और एग्जिस्ट करने वाले मटेरियल को क्या करती है, रेगुलेट करके रखती है कि किसको अंदर करना है किसको बाहर करना है, ये उसका प्रोसेस होता है, ठीक है। सेलुलर प्रोसेस में वो एक मीडिएटर का काम करती है, मीन्स एक मीडिएटर एक चौकीदार जैसे समझ समझिए कि किसको अंदर जाना है किसको बाहर जाना है वो डिसाइड करेगी, ठीक है। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैरीज मार्कर, और क्या करती है जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन में एक मार्कर होते हैं, जो कि सेल को एक दूसरे को क्या करते हैं, रिकॉग्नाइज करने में हेल्प करते हैं, यानी कि अलाउ करते हैं, रिकॉग्नाइज करते हैं। रिकॉग्नाइज मतलब हो गया पहचानना कि कौन सा उनके लिए आ, मतलब ठीक है और कौन उनके लिए हार्मफुल है, तो वो उसको पहचानने में उसकी हेल्प करते हैं, जो कि ये इंडिकेटर्स होते हैं, ठीक है, जो ये सिग्नल उसको देते हैं, ठीक है। और रिसेप्टर्स के थ्रू क्या होता है, अदर सेल को भी वो सिग्नल ट्रांसमिट करते हैं, ठीक है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैरी मार्कर्स, कुछ क्या मार्कर कैरी करती है plasma membrane that allow the cell recognise the, ये जो जो क्या करती है, एक रिकॉग्नाइज करती है वन अनदर, एक दूसरे को पहचानने में हेल्प करेंगे और वो ट्रांसमिट करते हैं सिग्नल टू अनदर सेल। जो ये रिसेप्टर्स होते हैं वो क्या करते हैं, इनको सिग्नल को रिसीव करते हैं। जैसे हमारी होती है ना ब्रेन से जो भी मैसेज जाता है, हमारी नर्व एंडिंग जो भी हमारी जो जो ये सेंस ऑर्गन्स है उसको रिसीव कर मैसेज भेजते हैं, फिर वो उस मैसेज को क्या करते हैं, हमारे बॉडी में मैसेजिंग आती है कि हमें क्या काम करना है, कौन सा कैसे हमको जो रिफ्लेक्सेस हैं वो हमारे काम करते हैं, जो कि हमारे ब्रेन से सिग्नल मिलता है, ठीक है। तो थ्रू दी नर्व, तो उसी तरीके से यहाँ पर भी ये सिग्नल देती है कि कौन उनके लिए सही है कौन गलत है, तो वो होते हैं रिसेप्टर जो कि रिसीव करके सिग्नल देते हैं, ठीक है। अब होगी प्लाज्मा मेम्ब्रेन को ही हम कंटिन्यू करें तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन को अगर देखें तो ये क्या होती है, एक सर आप ऐसे बोल सकते हैं कि ये एक सेमी सेमी परमिएबल बैरियर है। देख लीजिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या है, सेमी परमिएबल परमिएबल मेम्ब्रेन है that surround the cytoplasm of the cell, ठीक है। यानी कि हम कह सकते हैं कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो एक सेमी परमिएबल लेयर होती है जो कि सेल के साइटोप्लाज्म, जो कि मतलब कोशिका द्रव जिसे बोलते हैं हिंदी में, साइटोप्लाज्म को क्या करके रखती, कवर करके उसके चारों तरफ वो एक कवर करके रखती है उसको मेम्ब्रेन, ठीक है। उसके अंदर रहता है साइटोप्लाज्म, ठीक है। और रिसेप्टर का काम क्या है, a protein on a cell wall that bind with specific, ये देखिए, ये देखिए स्पेसिफिक मॉलिक्यूल कहाँ गया, ये है ना, ये देखिए ये जो रिसेप्टर्स होते हैं ये क्या होते हैं, protein on a cell wall that bind with specific molecule so that they can be absorb into the cell, ठीक है। मतलब कि ये क्या करते हैं, एक सेल की वॉल पर जो होते हैं, ये सेल की जो जो सेल की जो वॉल होती है उसमें जो प्रोटीन, जैसे मैंने अभी आपको दिखाई है, आप देख पा रहे होंगे ब्लू कलर के, तो ये क्या होते हैं, प्रोटीन होते हैं जो कि स्पेसिफिक मॉलिक्यूल से बंधे हुए होते हैं। आप देख पा रहे होंगे कि ये कैसे हैं, एक तरीके से बाइंड करे हुए हैं, ठीक है, ताकि ताकि उसे क्या करें सेल के द्वारा, ये देखिए ये बहुत न्यूट्रिएंट सब्सटेंस होता है सेल के लिए ना, तो ये जो भी प्रोटीन है, ये चैनल हैं, जो प्रोटीन चैनल्स होते हैं, ये इसको कोई स्पेसिफिक मटेरियल के थ्रू क्या करके रखते हैं, मॉलिक्यूल्स के थ्रू बाइंड करके रखते हैं, जिससे कि जो सेल होता है वो इसको क्या कर सके, अब्जॉर्ब कर सके, यानी कि इसमें से इसको वो, ये देखिए ये लिखा है ना, they can molecule so that they can be absorb into the cell, ताकि वो सेल के थ्रू क्या किया जा सके, ऑब्जर्व किया जा सके, ठीक है। अगर हम शॉर्ट में देखें तो if the cell is represented by the, represent किससे करना है, बाय अ कास्टल, यानी कि एक लार्ज बिल्डिंग समझ लीजिए सेल को, मतलब अगर हम शॉर्ट में देखें उसको रिप्रेजेंट करते हैं सेल को एक बिल्डिंग से। The plasma membrane is the wall, और जो सेल है वो तो एक बिल्डिंग हो गई, और जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो उसकी दीवारें हो गई, ठीक है। दैट प्रोवाइड स्ट्रक्चर, वो क्या कर रही है उसको, ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये वॉल हो गई, और ये जो कास्टल मतलब हो गया लार्ज बिल्डिंग, ठीक है। ये जो सेल क्या कर रही है, सेल को हम समझ ले रहे हैं लार्ज बिल्डिंग है, और जो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये इस बिल्डिंग की क्या है, वॉल है। That provide structure for the building inside the wall. ये जो ये जो वॉल होती है क्या कर रही है, ये बिल्डिंग को, जो ये लार्ज बिल्डिंग है इसको क्या कर रही है, स्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रही है, ठीक है, इनसाइड द वॉल, मतलब कि ये वॉल के अंदर, यानी कि वॉल की जो अंदर की जो वॉल के अंदर की जो बिल्डिंग के लिए एक स्ट्रक्चर को प्रोवाइड कर रही है, और वो कंट्रोल करती है कि आ, मतलब कि कौन अंदर आएगा और उस और कौन, ये देखो यहाँ लिखा है ना कि ये building inside the wall regulate which people leave and enter the castle, यानी कि वो क्या करती है, रेगुलेट करती है। जैसे एक वॉल होती है ना, हम लोग क्या करते हैं, गेट बंद करते हैं, जिसे वो अंदर रहना वो अंदर रहते हैं, हमें पता है घर के अंदर कौन मेंबर आएँगे। तो ये इसी तरीके से ये रेगुलेट करती है कि कौन पीपल अंदर रहेंगे और कौन एंटर कर पाएँगे और कौन बाहर रहेंगे। इस तरीके का ये वॉल का काम होता है, ठीक है। Regulate which people leave and enter the castle, कौन पीपल रहेंगे और कौन अंदर एंटर कर पाएँगे। They convey the message to to an other from neighbouring castle, और ये क्या करते हैं फिर उसको जो मैसेज होता है वो कन्वे करते हैं अपने अदर uh, उसमें, नेबर मतलब पड़ोसी, ठीक है। तो जैसे हम यहाँ पर एक बिल्डिंग से हम वो कर रहे हैं कि इसको एक बिल्डिंग मान के चलो, और जो वॉल होती है वो उसका क्या कर रही है, उसको एक आ, मतलब जो सेल होती है वो एक बिल्डिंग है, ठीक है, और जो मेम्ब्रेन है वो वॉल है, और जो मेम्ब्रेन होती है वो एक स्ट्रक्चर दे रही है बिल्डिंग के लिए, ठीक है, सेल को एक स्ट्रक्चर दे रही है समझिए, और वो उसे कंट्रोल कर रही है। मेम्ब्रेन क्या कर रही है कि कौन अंदर जाएगा कौन बाहर रहेगा। तो इसी तरीके से जैसे वॉल होती है, हमारे अंदर घर के अंदर कौन आएगा कौन बाहर जाएगा वो हम डिसाइड करते हैं। तो उसी तरीके से तभी हम गेट को ओपन करते हैं जब हमें लगता है कि वो हमारे आ, मतलब घर के लोग हैं, ठीक है। तो उसी तरीके से अगर कोई वो नहीं है तो वो हम उसको अलाउ नहीं करेंगे। तो उसी तरीके से सेल मेम्ब्रेन का भी काम होता है। और नेबरिंग कास्ट यानी कि जो पड़ोसी में है, जो नेबरिंग मतलब जो पास की जो बिल्डिंग होती है उसमें मैसेज को कन्वे करना। जिस तरह वॉल में एक, अब आप देखिए यहाँ पे जस्ट अ होल, अब यहाँ देखिए just as a hole in a wall, अगर वॉल में एक छोटा सा होल हो जाए या जस्ट अन अ होल हो जाए या क्रैक आ जाए, that can be a disaster for the castle, यानी कि उस बिल्डिंग के लिए वो क्या हो सकता है, डिजास्टर मतलब हार्मफुल, बिल्डिंग गिर सकती है उससे। तो यहीं पर भी इसी तरीके से a rupture in the plasma membrane, अगर ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या हो जाती है, रप्चर हो जाती है या ये टूट जाती है, रप्चर मतलब ये डिस्ट्रॉय हो रही है, मतलब टूट रही है, ठीक है। तो ये तो क्या होगा, ये कॉज कर सकती है, क्या करती है, ये लाई होना, मतलब इसका डाई होना या लाई होना इस पर डिपेंड करता है कि ये इस जो सेल है इसकी जो मेम्ब्रेन है वो कैसी है। अगर वो रप्चर है तो फिर पक्का है कि सेल क्या हो जाएगा, वो डाई हो जाएगा। ओके, तो अब हम देखते हैं इसके जो नीचे के स्ट्रक्चर हैं, इसके नीचे कौन-कौन से स्ट्रक्चर होंगे वो हम अभी देखेंगे। पहले हम इसका स्ट्रक्चर देखते हैं सेल वॉल का। तो ये देखिए, ये बाई, अभी हमने देखा था ना बाई लेयर होती है मेम्ब्रेन, तो इसकी जो थिकनेस होती है वो होती है 75 नैनोमीटर इन थिकनेस। ये देख सकते हैं आप, ये देखिए ये इतनी मोटी है, ठीक है, क्योंकि ये डबल लेयर की बनी है। ये देखिए डबल लेयर है, एक नीचे है और एक ऊपर है। अब वो कैसे मैं अभी बताऊंगी। It made up of the phospholipid, ये जो होती है फॉस्फोलिपिड से बनी होती है। अबाउट 20 से 30% जो होते हैं इसमें प्रोटीन होते हैं। अबाउट 60 जो मतलब फॉस्फोलिपिड जो होता है, ये देखिए ये जो होता है फॉस्फोलिपिड है जो कि ज़्यादा है, ट्वेंटी से नहीं, ट्वेंटी से थर्टी परसेंट जो होते हैं इसमें फॉस्फोलिपिड होंगे, और, और प्रोटीन होता है 60 से 70। ये देखिए आप, ये जो प्रोटीन होता है ये होता है 60 से 70। ये जो, ये जो ओ, पर पिंक कलर का है ये है प्रोटीन, तो ये होता है ज़्यादा होता है 60 से 70% का लिखा हुआ है ना इसमें, देखिए 60 से 70 मीन ज़्यादा है। और जो फॉस्फोलिपिड है वो कितने होंगे, 20 से थर्टी परसेंट जो होते हैं फॉस्फोलिपिड होते हैं, ठीक है। तो इसलिए इसको बाई बाई लेयर बोलते हैं, डबल लेयर फॉस्फो और लिपिड की बनी होती है, ठीक है। अब हम देखते हैं, अब मैं इसमें आपको दिखाऊंगी कैसे देखिए जो बाई लेयर है form by the phospholipid which protein are closely arrange, जिसमें कि प्रोटीन क्लोजली अरेंज था वो मैंने आपको दिखा दिया था कि कैसे अरेंज था, ठीक है। अब ये हम देखते हैं कि फॉस्फोलिपिड जो होती है वो आ, एक क्लोजली अरेंज रहते हैं, जैसे मैंने बताया था आपको कि इसमें जो प्रोटीन होते हैं एक साथ अरेंज रहते हैं और उसको कुछ मॉलिक्यूल्स बाइंड करके रखते हैं, हमने आगे की स्लाइड में पढ़ा था ना। तो bilayer is the form by the phospholipid which protein are closely arrange. Each phospholipid molecules has both head, देख लीजिए आप, head hydrophilic and and hydrophobic, ठीक है। जो फॉस्फोलिपिड मॉलिक्यूल्स होते हैं ये दोनों, दोनों तरीके से होते हैं, एक तो हेड होता है और एक तो टेल होता है। ये देखिए ये ऑरेंज जो ये वाली है ये टेल है, ठीक है, ये बीच वाला येलो कलर का ये टेल है, और ये जो और आपको दिख रहे हैं ऑरेंज टाइप के ये, ये हेड है, ठीक है। तो ये कैसे बनाते हैं, एक दूसरे के पैरेलल हैं। देखिए जो हेड है वो आउटसाइड में, दोनों के आउटसाइड में, और जो ये टेल है यानी कि जो ये पूंछ है ये कहाँ की ओर को है, अंदर की ओर को है। तो ठीक है, ये हो गई फॉस्फोलिपिड की बाई लेयर। ये देखिए एक ऊपर को बना एक नीचे को बना, तो ये दो लेयर हो गई फॉस्फोलिपिड की, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे ये दो लेयर है, एक्स्ट्रा सेल्यूलर हो गया ये दोनों, ठीक है। ये दोनों जो होती है ये, और अंदर की ओर को क्या है, ये अब आप यहाँ पे देखिए नीचे वाले सेंटेंस में हाइड्रोलिफिक हेड फेसिंग आउटवर्ड, ये देखिए ये जो होता है हेड होता है हाइड्रोलिफिक का, और ये बाहर की ओर फेस होता है इसका, बाहर की ओर को इसका हेड होता है। And hydrophobic tail facing toward each other, और ये देखिए ये जो टेल होती है ये, ये एक दूसरे की ओर को फेस की होती है, इसको बोलते हैं हाइड्रोफोबिक। यह होती है हाइड्रोफोबिक और ये होती है हाइ, ये जो हेड होता है ये होता है हाइड्रोलिफ, हाइड्रोफिलिक। हाइड्रोफिलिक मतलब जो कि, वो इसमें आगे को मैं बताऊंगी नेक्स्ट लाइन में, अभी आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो इतना समझ लीजिए कि जो ये बाइलेयर होती है, इसको क्यों बोल रहे हैं बाइलेयर, क्योंकि एक डबल लेयर होती है फास्फोलिपिड की, जो कि प्रोटीन इसमें क्लो-, क्लोजली अरेंज रहता है, आप ये लिखिए, ठीक है। और each phospholipid molecule has both, और जो ये फास्फोलिपिड मॉलिक्यूल्स होते हैं इसमें हेड एंड टेल दोनों होते हैं। तो जो हेड होता है वो क्या करता है, वो आउटसाइड फेस होता है उसका, ठीक है, दोनों ओर को फेस रहता है। और जो हाइड्रोफोबिक, अ, जो टेल होती है, यानी कि जो इसकी पूंछ होती है, वो दोनों साइड से अंदर होती है, एक दूसरे की ओर को फेस करी हुई, यानी कि दोनों एक दूसरे की ओर को टेल एक दूसरे की ओर को करते हैं ना, तो उसी तरीके से, और ये बाहर की ओर है हेड, तो इस तरीके से एक डबल लेयर बना रही है, ठीक है। तो ये हो गया, ये आपने बोला, ठीक है, आपको समझ में आ गया इतना। चलिए नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। It is similar in both. अब ये क्या होता है कि ये दोनों में सेम होता है कि ये ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव दोनों में पाए जाते हैं, ठीक है। मैम और क्या होता है, the lipid matrix of the membrane has fluidity, ठीक है। ये जो मेम्ब्रेन होती है, जो मेम्ब्रेन के लिपिड मैट्रिक्स में फ्लूइडिटी यानी कि जो मॉइस्चर यानी कि एक फ्लूइड होता है, ठीक है, जो मतलब मॉइस्चर्स होता है, फ्लूइड होता है लिपिड मैट्रिक्स में, ठीक है, और मतलब इसके इनसाइड। और the this type of structure of plasma membrane is known as fluid mosaic models. और इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के इस तरह की, की जो स्ट्रक्चर होता है उसको क्या बोलते हैं, मोज़ेक मॉडल के रूप में इसको जानते हैं। बस आप इतना समझ लीजिए, और नहीं भी लिखेंगे तो भी चलेगा, मेन मेन आपको वो ही लिखना है कि किस लेयर से बनी है, डबल लेयर क्यों बोलते हैं वगैरह वगैरह, ठीक है। As act, act as a hydrophobic barrier for the water soluble molecule, ठीक है। वो अब यहाँ पे आता है सम, अब आप देखिए वाटर मॉलिक्यूल यानी कि पानी में घुलनशील, ठीक है, hydrophobic barrier for the water soluble molecule, यानी कि ये जो होता है वाटर मॉलिक्यूल के लिए हाइड्रोफोबिक बैरियर के रूप में काम करता है, ठीक है। हाइड्रो मतलब हाइड्रो मॉलिक्यूल मतलब वाटर मॉलिक्यूल जो कि पानी में जो घुलनशील होते हैं, पानी में जो ऑब्जर्व हो जाते हैं, वाटर मॉलिक्यूल के लिए हाइड्रोफोबिक क्या होता है, ये बैरियर का काम करता है, जो कि अभी आपने देखा था हेड जिसका आउटसाइड थे, ठीक है। और ये क्या करता है, act as a semi permeable membrane, ठीक है। ये सेमी पेरिएबल जो होती है मेम्ब्रेन के रूप में ये काम करता है। स्पेसिफिक जो मेम्ब्रेन जो स्पेसिफिक मेम्ब्रेन जो प्रोटीन के जो फैसिलिटेट होती है, यानी कि जो प्रोटीन्स मतलब आप देख पा रहे होंगे उसमें प्रोटीन अबंडेंट रहता है, उसमें प्रोटीन बाइंड रहता है, वो small small molecule of nutrient and waste product को मेम्ब्रेन से ट्रांसफ़र होने में क्या करता है, हेल्प करता है। और इसमें क्या होता है, इट कंटेन वेरियस एंजाइम, ठीक है, इसमें क्या होते हैं, वेरियस एंजाइम होते हैं जो कि रिक्वायरमेंट होते हैं मेटाबॉलिज्म और कैप्सूल के जो सिंथेसिस होता है, कैप्सूल के लिए जो सिंथेसिस होगा कैप्सूल बनाने के लिए और सेल वॉल के सिंथेसिस के लिए क्या होते हैं, रिक्वायर होते हैं, रिक्वायर होते हैं कि भाई वॉल को कैसे बनाना है और कैप्सूल को किससे बनना है, तो उसके लिए कुछ एंजाइम की ज़रूरत होती है ना, तो वो इसमें वेरियस एंजाइम भी होते हैं, ठीक है, हो गया, समझ में आया। तो क्या होता है, जैसे मैंने बताया हाइड्रोफोबिक बैरियर फॉर द, अब आप इसे देखिए, act as a hydrophobic barrier. Hydrophobic barrier का मतलब है वाटर सोल्यूबल जो मटीरियल होता है, वाटर सोल्यूबल जो आ, वो होते हैं मॉलिक्यूल्स होते हैं, उनके लिए एक बैरियर का काम करता है। मतलब बैरियर का मतलब जो भी कोई ऐसा आ, आ, मतलब स्टिमुलाई आ रहा जो कि वाटर में अच्छे से अपना काम कर सकता है, वो उसको पेनिट्रेट कर सकता है, उसकी दीवार को वो कर ऑब्जेक्ट वो कर सकता है, तो उसके लिए ये क्या करेंगे, एक बैरियर का काम करते हैं। वहाँ पर ये अच्छे से काम कर पाते हैं, वाटर सोल्यूबल मेम्ब्रेन की तरह, ये वो बैरियर की तरह काम कर रहे होते हैं, ठीक है। और ये एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होता है, मतलब कि सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन का मतलब क्या है कि ये एक ऐसा मेम्ब्रेन जो छान सकता है किसको, स्पेसिफिक जो मटेरियल होते हैं जिसमें कि प्रोटीन बाइंड रहता है, वो ट्रांसमिट उस किसको, small molecule like nutrient waste product जो होते हैं अक्रॉस द मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन के इधर उधर जा सकते हैं, यानी कि उसको छानने का काम कर सकता है, जो भी रिक्वायर होती है सेल की उससे वो अंदर बाहर कर सकते हैं, ठीक है। और ये क्या होते हैं इसमें, देखिए मैंने बोला इसमें वेरियस एंजाइम्स होते हैं, ठीक है। ये जो जो सेल मेम्ब्रेन होती है इसमें काफ़ी एंजाइम्स होते हैं जो कि क्या करते हैं, उसके रिक्वायरमेंट होती है रेस्पिरेटरी मेटाबॉल रेस्पिरेटरी के मेटाबॉलिज्म के लिए, मतलब रेस्पिरेशन करता है सेल, उससे मेटाबॉलिज्म का काम होता है, सिंथेसिस ऑफ कैप्सूल का काम होता है और सेल वॉल कंपोनेंट्स का काम होता है, यानी कि सेल कैप्स कैप्सुलर बनाने का और सेल वॉल के जो कंपोनेंट होते हैं उसको बन सिंथेसिस करने का सारा काम किसका होता है, एंजाइम का, जो कि इसमें मिलते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं, ये तो बहुत मैंने डिटेल कर दिया था, अब हम देखते हैं मीसोडर्म। जो मीसोडर्म होता है उसको कॉन्ड्यूट्स भी अगर कभी आ जाए तो कंफ्यूज नहीं होएगा। These are the inverted fold, ये जो होते हैं इन्वर्टेड फोल्ड होते हैं सेल मेम्ब्रेन के अंदर, that that can increase their surface area of certain function, जिससे कि क्या कहते हैं जो ये जो मीजोडर्म्स होते हैं, ये ये जो सॉरी मीजोसोम है, मीजोसोम क्या होते हैं, ये सेल मेम्ब्रेन की जो इन्वर्टेड मतलब सेल मेम्ब्रेन की इन्वर्टेड फोल्ड होते हैं, ठीक है, मतलब घुमावदार, ठीक है, जो कि क्या करते हैं सरफेस एरिया को इंक्रीज, जितना जितना घुमा के कोई चीज़ रखेंगे तो उसका सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, इन बढ़ जाएगा ना, तो उसका सरफेस सरफेस एरिया बढ़ जाता है किसी जो किसी भी फंक्शन के लिए, यानी कि बहुत सारे फंक्शन होते हैं उसमें ये सरफेस एरिया इनका इंक्रीज हो जाता है कुछ भी काम करने के लिए, ठीक है। स्पेशली ये क्या होते हैं, स्पेशली ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया, ठीक है, स्पेशली जो होते हैं ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में वे होते हैं, मतलब एक टॉटस मतलब होता है एक जो मतलब एक नली के तरीके से ट्यूब्स लाइक स्ट्रक्चर होता है, वेसिकल्स के रूप में ये होते हैं उसमें, ठीक है, किसमें होते हैं, जो कि ग्राम कौन सा पॉजिटिव बैक्टीरिया, ठीक है। They may be two to four in number in each cell, और ये हर सेल में कितने होते हैं, दो से चार ये हो सकते हैं, ठीक है। मीसोसोम जो होता है वो क्या होता है, मीसोसोम में भी सेंटर और पेरिफेरल इन पोजीशन, ठीक है। मीसोसोम मीसोसोम क्या होता है, सेंटर में या फिर पेरिफेरल में ये रहता है, ठीक है। ये आप देख पा रहे हैं, ये देखिए मीसोसोम ये है, ये है देखिए ये ग्रीन वाला, तो ये क्या है, यहाँ पर ये इस तरीके से घूम घूम कर ये एक फोल्ड है ना, तो फोल्ड क्या करेगा, उसको इंक्रीज कर दे रहा सरफेस एरिया को, तो यहाँ पर ये मीसोडोम ये है, तो ये सरफेस एरिया को इंक्रीज करता है और ये पेरिफेरी हो गई, ये तो क्या देखिए पेरिफेरी हो गई और ये हो गया सेंटर हो गया, ठीक है। तो ये जब घूम घूम के इस तरीके से ये पेरिफेरी और सेंटर इस तरीके से ये रहेगा, मीसोसोम सेंटर में या पेरिफेरी दोनों में रह सक मतलब पोजीशन होती है इनकी, ठीक है। तो ये आपने देखा। अब होता है the centre mesosome penetrate deeply into the cytoplasm, ठीक है। अब जो सेंटर का जो मेसोडर्म होगा, हमने मैंने बोला था ना सेंटर में या पेरिफेरी, किनारों में भी रह सकता है और सेंटर में भी होता है। तो जो सेंटर जो मेसोडर्म होता है वो साइटोप्लाज्म में डीपली यानी कि गहराई तक वो क्या कर सकता है, एंटर करता है, यानी कि अंदर तक का वो घूम घूम के पूरा उसके सेंटर तक पहुंचता है। जबकि जो पेरिफेरल मेसोसोम होता है केवल एक शैलो पेनिट्रेशन कर सकता है, यानी कि वहीं पे कर पाएगा, शैलो कर पाएगा पेनिट्रेशन। और पेनिसिलिन जैसे जो एक्स्ट्रा सेलुलर एंजाइम के आ, क्या कर सकता है वो एक्सपोर्ट में इन्वॉल्व इन्वॉल्वमेंट होता है उसका। लेकिन इसमें कई प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होते हैं एंजाइम नहीं होते हैं। इसमें जो होती कई प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऐसे भी हैं जिसमें एंजाइम नहीं होते, जैसे कि एटीपीज जो होती है वो एटीपीज डिहाइड्रे डिहाइड जो डिहाइड्रोजनेस जो होती हैं और साइटोक्रोम जो होते हैं, ये जो देख पा रहे होंगे, डिहाइड्रोजनेस और cytoplasm, ATPase, dehydrogenase and cytoplasm जो होते हैं वो नहीं होते हैं कहीं। ये देखो, बट इट डज नॉट, ये देखिए, but it does not have many plasma, यानी कि बहुत से प्लाज्मा ऐसे होते हैं, मेम्ब्रेन ऐसी होती है जिसमें कि एंजाइम लाइक एंजाइम नहीं होते, does not have enzyme like ATPase, dehydrogenase and cytochrome, ठीक है। इस तरह से इसमें बहुत से प्लाज्मा ऐसे भी होते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन जिसमें ये सब नहीं होता है, ठीक है। It has been suggest that the mesosome help in the formation of the septum, और ये जो होता है क्या करता है, मीसोसोम जो होता है हेल्प करता है फॉर्मेशन ऑफ सेप्टम में हेल्प करता है, ठीक है। Thank you guys for watching this video. For अब ये जो कि जो मैं ये, ये मैंने थोड़ा कम इसमें अभी किया क्योंकि ये देखिए ज़्यादा लेंदी हो जा रहा है, तो मीसोसोम को ही हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट पार्ट में, या थोड़ा मैं इसमें इसका डिटेल कर दूंगी। वैसे मीसोसोम हमारा कंप्लीट हो गया, राइजो अब हम राइ-, राइबोसोम से हम नेक्स्ट स्लाइड में कंटिन्यू करेंगे। तो मुझे लगता है अब आपको समझ में आ गया होगा। मीसोसोम में एक बार और, पहले मैंने सेल वॉल तो आपको बहुत अच्छे से भी समझा दी थी, अब मैं इसमें आपको एक बार मीसोसोम और अच्छे से बता देती हूँ कि ये इन्वर्टेड फोल्ड कैसे होते हैं। इन्वर्टेड घूम घूम के जो होते हैं, इन्वर्ट होते हैं, मतलब उल्टा उल्टे करके होते हैं सेल मेम्ब्रेन के अंदर, और ये जो, जो होते हैं इंक्रीज करते हैं सरफेस एरिया को, ये देखिए। और ये किनारे में जो होते हैं पेरिफेरी हो गया, और बीच में हो गया, सेंटर में हो गया मीसोसोम, ठीक है। स्पेशली ये जो होते हैं ग्राम पॉजिटिव में होते हैं, और ये जो होते हैं ये टॉटर्स, ट्यूब्यूल्स और वेसिकल्स, यानी कि ट्यूब्स में घूम घूम के ट्यूब्यूल्स में और वेसिकल्स के फॉर्म में होते हैं। और ये जो होते हैं दो से चार होते हैं एक सेल में कम से कम। और मीसोसोम जो होता है वो सेंटर और पेरिफेरी दोनों में हो सकता है, ठीक है। और जो सेंटर में, जो, जो सेंटर वाला जो होगा मीसोसोम, वो क्या होगा, वो काफ़ी, काफ़ी पेनिट्रेट कर सकता है डीप तक का साइटोप्लाज्म। ये जो साइटोप्लाज्म आप देख रहे हैं येलो कलर का, तो ये काफ़ी अंदर तक पहुंच जाता है, जो सेंटर वाला होता है उसको डीप तक पेनिट्रेट कर लेता है, ठीक है। और जो वाइल और जो पेरिफेरी वाला होता है वो शैलो, वो जो while the periphery mesosome show only a shallow penetration, वो केवल हमें शैलो पेनिट्रेशन ही उसका देख पाते हैं। It seem to be a involve expo, और ये क्या करता है, एक्सपोर्ट करता है extra cellular enzyme such as the penicillin, penicillinase जो होता है, पेनिसिलिनेज को जो होता है, जो एंजाइम्स होता है उसको ये क्या करता है, एक्सपोर्ट का काम करता है, ठीक है। और but it does not have many plasma, लेकिन ये सभी प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जो एंजाइम्स होते हैं लाइक एटीपीज, डिहाइड्रोजनेज और ये जो साइटोक्रोम होता है ये नहीं होता है, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा और ये फॉर्मेशन ऑफ सेप्टम को बनाने में हेल्प करेगा। तो thank you guys for watching this video, please like, share, comment and subscribe. Please do like, share, comment and subscribe this channel. और अभी हम इसके बाद आगे का देखेंगे जो कि थोड़ा बहुत और इंटरनल स्ट्रक्चर रह गए हैं, तो जिसमें मैं आपको बताऊंगी राइबोसोम्स अब हम देखेंगे और साइटोप्लाज्म के बारे में देख लेंगे और हम क्रोमो क्रोमेटोफेज क्रोमेटोफेज वगैरह देखेंगे, इंक्लूजन बॉडीज़ के बारे में देखेंगे, मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स के बारे में देखेंगे, यानी कि कुछ जो इम्पोर्टेंट है उसको मैं थोड़ा डिटेल करूँगी और जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है उसको हम थोड़ा थोड़ा समराइज़ कर देंगे, तो जिससे कि आपका इंटरनल स्ट्रक्चर भी कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए गुड बाय, टेक केयर। और जिन जो नए व्यूवर्स हैं वो इसको सब्सक्राइब करें और जो पुराने हैं और वो इनको लाइक करें। लाइक और कमेंट तो सभी ने करना चाहिए बच्चों, जैसा भी है आपको बताना चाहिए कि ये लंबे हो रहे हैं वीडियो या छोटे हैं, या आप एक ही में सारा दे दीजिए, ठीक है। तो अगर आपको अभी इससे पहले जो मॉर्फोलॉजी ऑफ बैक्टीरिया मैंने डाली थी और जो मैंने एक्सटर्नल स्ट्रक्चर दिए थे काफ़ी अच्छे से डायग्राम के थ्रू मैंने एक्सप्लेन किया, तो उसको भी आप देख लीजिए और वो इसी चैनल में आपको मिल जाएगा। तो thank you for watching, good bye, take care.